हेलो नमस्ते, मैं हूँ रश्मि। रश्मि की family kitchen में आप सबका स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ गेहूँ की आटे की एकदम यूनिक डिफरेंट नाश्ता। इसे बनाना बहुत ही आसान है, कुछ ही मिनटों में तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। और जब भी बच्चे की बर्थडे पार्टी हो या घर में आ जाए मेहमान, कुछ नया खिलाने का मन हो तो ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करना, फटाफट बनकर तैयार हो जाती है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो आप वीडियो को ज़रूर एंड तक देखना। तो चलिए बहुत ही यूनिक नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच मैदा डाल दी है। आप पूरी तरीके से गेहूँ का आटा ले सकते हैं, इससे मेरा नाश्ता क्रस्पी बनेगा। और थोड़ी सी अजवाइन ली है, इसको क्रश करके डालेंगे। और इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। थोड़ा आटा का डो है ना, देखने में बड़ा प्यारा लगेगा। थोड़ा सा मैं डालूँगी इसमें नमक और दो चम्मच भरकर डाल देंगे ऑयल, जिससे नाश्ता क्रस्पी बनेगा। मिक्स कर लेंगे, थोड़ा हाथों से भी मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका आटा लगाना है। आटा जिस तरीके से रोटी का लगाते हैं ना, उसे थोड़ा सा हल्का सा टाइट लगा लेना है। तो बढ़िया से देखिए आटा लगा लेना है मसल मसल के। तो ये नाश्ता बहुत ही बढ़िया लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है और एकदम यूनिक नाश्ते की रेसिपी है फ्रेंड्स। ज़रूर पूरा देखना वीडियो। तो बढ़िया से मसल मसल कर मैंने इसका आटा लगा लिया। अगर आपको थोड़ी देर है बनाने में तो आप आटे को 10 मिनट रख सकते हो। तो मैंने मसल दिया, इसमें हल्का सा ऑयल लगा दिया है। आटा थोड़ी देर रखेंगे तब तक बनाएँगे फिलिंग। इधर मैंने फिलिंग के लिए लिए हैं दो आलू, उबले हुए आलू लिए हैं, मैश कर लिए हैं। आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। एक गाजर को कद्दूकस कर लिया है, तीन चार हरी मिर्च को बारीक कट कर लिया है और एक प्याज लिया है जिसको बारीक कट कर लिया है। तो हरी सब्जियाँ भरपूर आ रही हैं, सर्दियों में बहुत बढ़िया हरी सब्जियाँ आती हैं, तो आप अपने हिसाब से इसमें सब्जियाँ ले सकते हैं। हरा धनिया डाल दिया है खूब सारा। तो बढ़िया से हेल्दी नाश्ता बनाना है। तो बस मिक्स कर दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी आधी चम्मच मैंने लाल मिर्च डाल दी, थोड़ी सी धनिया मसाला डाल दिया और इसमें डालेंगे चाट मसाला, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। थोड़ा सा मैंने खड़ा जीरा डाल दिया है, आप भुना हुआ जीरा पिसा हुआ भी डाल सकते हैं और स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। और बस इतने मसाले डालने हैं, कोई ज़्यादा मसाले नहीं हैं, आप अपने अनुसार थोड़े कम ज़्यादा कर सकते हैं। बस बढ़िया से देखिए मिक्स कर लिया है और थोड़ा-थोड़ा आलू दिखना चाहिए, बस ऐसे ही मैश करना है। तो देखिए आलू की फिलिंग बनकर है तैयार। तो इधर देखिए आटा भी सेट हो गया, थोड़ा मैंने इसको मसल लिया है। बस छोटी सी लोई लेंगे, जिस तरीके छोटी-छोटी पूड़ियाँ बनाते हैं बस उसी साइज की लेनी है आपको। और इसी तरीके से देखिए मैं और भी बना के रख लूँगी, दो चार बना के आप रख लीजिए लोइयाँ। तो चलिए थोड़ा आटा डस्ट कर लिया है, आटे से डस्ट कर लिया है और इसको बेलना है। इसको हमें ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना है, ज़्यादा पतला भी, थिकनेस हमें थोड़ी पतली ही रखनी है इसकी। और इस तरीके से देखिए तैयार कर ली, मैं दिखाती हूँ। रोटी से हल्का सा पतला रखना है इसको। तो बिल्कुल है तैयार। अब क्या करना है, एक हमें नाइफ ले लेनी है, चाकू नुकीली, उससे देखिए हाफ सेंटर से इस तरीके से कट कर देना है ऐसे सीधा। अब क्या करना है, हाफ इधर से आधा आधा इंच लगभग छोड़ के इस तरीके से राउंड जैसे कट देने। इस तरीके से तीन से चार आपको इस तरीके से राउंड जैसे कट कर देना है। इससे डिज़ाइन बड़ा अच्छा आता है। इस तरीके से आपको कुछ कर लेना है। तो आप ध्यान से देखिए और बस अब देखिए जो आलू की फिलिंग है ना, कुछ ऐसे लंबे साइज़ में, सिलेंडर साइड में आपको इस तरीके से देखिए बना लेना है और बस यहाँ से उठा लेना, थोड़ी गैप छोड़ के, जगह छोड़ के ही आपको आलू का जो मसाला है वो रखना है और दबा देना है फिलिंग को इस तरीके से, पूरी तरीके से ढक देना अच्छे से, जिस तरीके से ये खुले ना। वैसे खुलता नहीं है, आराम से ये देखिए नाश्ता फटाफट मिनटों में बनकर हो जाता है, तैयार कुछ इस तरीके से कर लेना है चारों तरफ़ से।
देखिए,
अब बस आपको क्या करना है, इस तरीके से राउंड बिल्कुल ऐसे घुमाते आना है। इस तरीके से देखिए, अब ये जो मैंने कट किया है ना, इसके ऊपर से इसकी डिज़ाइन बढ़िया से प्यारी सी डिज़ाइन आ जाता है। बस इस तरीके से राउंड घुमा देना है और आराम से ये देखिए ढीला सा पड़ गया है ना, इसको ऐसे खींचते हुए आराम से इस तरीके से देखिए चिपका देना है। बहुत ही बढ़िया बन जाता है। थोड़ा ये देखिए चपटा बना है और थोड़ा सा और इसको राउंड अच्छे से घुमा देंगे तो गोल बिल्कुल साइज़ से बन जाता है। और बस पीछे से देखिए थोड़ी सी फिलिंग खुलती है ना, इस तरीके से इसको दबा देंगे। बढ़िया से देखिए डिज़ाइन बनकर हो जाता है तैयार। बहुत ही देखने में प्यारा लगता है, बहुत ही सुंदर लगता है।
और भी बना लेंगे। तो चलिए मैं और बनाना।
तो खाने में कितना ही टेस्टी होगा तो मैं और आपको देखिए बता रही हूँ। तो मैंने देखिए पूड़ी जैसी बेल ली है पतली और देखिए पिज़्ज़ा कटर से मैं कट करके दिखा रही हूँ। बड़े आसानी से कट हो जाता है। देखिए ऐसे थोड़ा सा घुमाव देते हुए तीन से चार कट लगा देने हैं। बस इस तरीके से आलू की पेस्ट रख दी है, तो मसाला रख दिया है आलू का और बस इस तरीके से देखिए राउंड जैसे घुमाते आना है आपको और बढ़िया से देखिए ऊपर से ये डिज़ाइन बन जाती है और बहुत ही बढ़िया लगता है ये नाश्ता खाने में। कभी भी आप बर्थडे पार्टी हो बच्चे की या फिर कोई मेहमान आ जाए और कुछ नया खिलाने का मन हो तो ये नाश्ता ज़रूर से ट्राई करना फ्रेंड, बहुत ही बढ़िया और मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है, कोई झंझट नहीं है, बड़े आराम से तैयार हो जाता है। इसी तरीके से देखिए मैंने सारा नाश्ता बना लिया है, इतना सुंदर लग रहा है देखने में, मन ही नहीं करेगा कि खा ले इसको। तो देखिए बढ़िया से बना लिया। इसको आप फ्रिज में बना के रख लीजिए, जब भी तुरंत मेहमान आ जाए तुरंत फ्राई करके दीजिए गर्मा गर्म चटनी या सॉस के साथ, गर्मा गर्म चाय के साथ। तो चलिए इनको कर लेते हैं फ्राई। तो यहाँ देखिए ऑयल को गर्म कर लिया है, रिफाइंड ऑयल लिया है। जिस तरीके से कचौड़ी के लिए गर्म करते हैं ना ऑयल, बस वैसे ही कर लेना है और एक एक करके डाल देना है। और उसके बाद डालने के बाद ही गैस को हमें लो कर देनी है, जिससे ये नाश्ता है ना एकदम खस्ता बनता है। तो इस तरीके से साइड चेंज करते रहना है हमें और बढ़िया से गोल्डन फ्राई कर लेना है इसको। तो बहुत ही बढ़िया बनता है, एकदम यूनिक नाश्ता है, जरूर से फ्रेंड्स ट्राई करना है एक बार। और बच्चे की बर्थडे पार्टी हो या मेहमान आ जाए, कुछ नया खिलाने का मन हो तो ये गेहूँ के आटे से बना नाश्ता जरूर से ट्राई करना। देखिए बढ़िया से देखिए गोल्डन हो चुका है। तो अब मैं इनको निकाल ले रही हूँ। कितना बढ़िया देखिए, कितना देखने में ब्यूटीफुल लग रहा है एकदम से।
सुंदर, कितना बढ़िया डिज़ाइन आता है। तो न्यू तरीके से देखिए समोसे बनकर हैं तैयार। तो ये देखिए नाश्ता हम सब्जियों से भरपूर है, आप ज़रूर से ट्राई करें फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने कर लिया है प्लेट में सर्व। इसको टमाटो चटनी के साथ खाएँ या सॉस के साथ खाएँ, बड़ा ही अच्छा लगता है। गर्मा गर्म चाय हो, मज़ा ही आ जाता। तो देखिए मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ कितना बढ़िया खस्ता बना है। एक बार से ज़रूर ट्राई करना। रेसिपी कैसी लगी है एक लाइक ज़रूर कर लेना, कमेंट कर कर ज़रूर बताना ये गेहूँ के आटे से बना नाश्ता आपको कैसा लगा है। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लेना। इसी तरीके से यूनिक डिफरेंस नाश्ता लंच रेसिपी आप चैनल पर देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ज़रूर देखें। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।